Hello student, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम अध्याय 8 चतुर्भुज का ये हमारा पार्ट नंबर 19 वीडियो है। इसके पहले 18 वीडियो कंप्लीट हो चुकी हैं और पुराने सारे चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। उन्हें आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं या कि फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक, तो इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 8 अच्छी तरह से कंप्लीट करेंगे। ठीक, तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। तो स्टूडेंट, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 8। पढ़ते हैं और समझते हैं कि क्वेश्चन में क्या दिया गया है और क्या निकालना है। ठीक, तो ए बी सी डी एक आयत है। हमारे पास दिया है कि ए बी सी डी एक हमारे पास आयत है, जिसमें अर्थात उस आयत के गुण बताया है कि जिसमें जो ए सी है, ए सी दोनों कोण, ए सी जो विकर्ण है वो दोनों कोण एंगल ए और एंगल सी को क्या करता है, समद्विभाजित करता है। अर्थात एंगल ए को समद्विभाजित करेगा तो ऐसे ये कोण इसके बराबर हो जाएगा, और जब एंगल सी को समद्विभाजित करेगा तो ये एंगल ये है इसके बराबर हो जाएगा। ठीक, तो ये हमारे पास क्या है, ये दिया हुआ भाग है। ठीक, हमें प्रूफ क्या करना है कि जो ए बी सी डी है, ए बी सी डी जो चतुर्भुज है वो एक वर्ग है, अर्थात स्क्वायर है। इसे स्क्वायर प्रूफ करना है। और दूसरा क्वेश्चन क्या है कि विकर्ण जो बी डी है वो भी कोण बी और कोण डी को समद्विभाजित करता है, अर्थात जो बी कोण है, पूरा बी कोण है, इसको भी समद्विभाजित करेगा, अर्थात दो बराबर भागों में बांट रहा है। तो इधर और इधर ये दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर, और एंगल डी भी दो बराबर भागों में बांट रहा है, अर्थात ये कोण इसके बराबर। ठीक, तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन हुआ। ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब सबसे पहले जब ए बी सी डी एक आयत दिया है तो हमें पता होना चाहिए कि आयत क्या होता है, आयत के क्या गुण होते हैं। यदि आयत दिया है तो हम पहले से ही क्या-क्या सही मान लेंगे कि ये ये तो होना ही चाहिए एक आयत के लिए। तो सबसे पहला पॉइंट, आयत में क्या होता है कि आमने सामने की भुजा क्या होती हैं, बराबर होती हैं, और आमने सामने की भुजा आपस में क्या होती हैं, समांतर भी होती है। मतलब जो सम्मुख भुजा होती है, आमने सामने की भुजा को ही हम सम्मुख भुजा बोलते हैं। ठीक, सम्मुख भुजा होती हैं वो क्या होती हैं, बराबर भी होती हैं और समांतर भी होती हैं।
ठीक, मतलब कि क्या हो जाएगा, जो ए बी है वो बराबर रहेगा सी डी के और वही ए बी जो है समांतर भी रहेगा सी डी के। दूसरा ए डी जो है, ए डी वो रहेगा बराबर बी सी के और यही आपस में क्या रहेंगे, समांतर भी रहेंगे। ये हमारा पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट क्या हो गया कि क्या होता है, आमने सामने की भुजा, आमने सम्मुख कोण, सम्मुख कोण, अरे आमने सामने के जो कोण होते हैं वो भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक, समझ में आ गया। और तीसरा पॉइंट भी होता है कि इसकी जो विकर्ण होती हैं वो आपस में समद्विभाजित करती हैं, अर्थात ओ ए बराबर ओ सी और ओ डी बराबर ओ बी। ठीक, तो इसकी अभी जरूरत नहीं है, अभी ये दो प्रॉपर्टी आप अच्छे से समझ लीजिए। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, यहां से सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है कि ए बी सी डी एक वर्ग है और विकर्ण बी डी दोनों कोण बी और डी को समद्विभाजित करते हैं। तो वर्ग प्रूफ करने के लिए क्या करना होगा, ऑलरेडी हमें पता है कि ये इसके बराबर होता है और ये इसके, ये, ये इसके बराबर होता है। ठीक, बस हमें प्रूफ ये करना है कि ये इसके बराबर भी होता है, ये दोनों भी आपस में बराबर होते हैं। जब ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे तो हमारे चारों साइड बराबर हो जाएंगे। तो वर्ग का सबसे पहला कंडीशन होता है कि चारों साइड क्या हो, बराबर हो। ठीक, तो हमें उसी चीज को क्या करना है, प्रूफ करना है, साबित करना है। तो शुरू हो जाते हैं। चूंकि ए बी सी डी एक आयत है, ठीक, हमारे पास दिया हुआ भाग है कि ए बी सी डी एक आयत है। तो जब आयत है तो अभी हमने बताया कि पहली प्रॉपर्टी आयत की होती है कि आमने सामने के कोण क्या होते हैं, आमने सामने की जो भुजा होती है वो बराबर होती है। तो ए बी बराबर सी डी आयत की सम्मुख भुजा और ए डी बराबर बी सी आयत की सम्मुख भुजा, अर्थात ये इसके बराबर हो गया और ये इसके बराबर हो गया, दोनों साइड पता चल गई। ठीक, अब तीसरा कि अब यहां तक समझ में आ गया। अब देखिए त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए सी डी, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए सी डी, अर्थात ये वाला त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज हम लेते हैं। इन त्रिभुज में क्या हो जाएगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे हम प्रूफ करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें क्या प्रूफ करना है, इन दोनों को सर्वांगसम प्रूफ करना है। तो angle B A C, angle B A C ये है कोण इसके बराबर है, ये पहला पॉइंट क्योंकि ये दिया गया है, गिवन है। उसी पे ए सी जो है ये कॉमन है, आपको पता है। ठीक, यदि आप पुरानी सारी क्लासेस फॉलो करते आ रहे हैं तो आपको इन क्वेश्चनों में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि स्टार्टिंग के क्वेश्चन में हमने बहुत अच्छे से समझाया है, ठीक, और अच्छे से डिटेल से समझाया है ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाए। ठीक, तो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, जो एंगल बी है वो एंगल डी के बराबर होगा, क्योंकि जो वर्ग होते हैं उसमें बताया था ना कि सम्मुख कोण भी आपके पास बराबर होते हैं, अर्थात आमने सामने के जो कोण होते हैं, एंगल होते हैं, वो भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और जो होते हैं प्रत्येक कोण आयत के क्या होते हैं, नब्बे डिग्री होते हैं, ये भी समझ लीजिए। ठीक, तो क्या हो गया, ये भी ये एंगल हो गया, ये साइड हो गया और ये एंगल हो गया। तो एंगल एंगल साइड सर्वांगसमता नियम जो होता है उससे आप कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो चुका है त्रिभुज ए सी डी के। ठीक, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से जब ये हो चुका है तो आप कह सकते हैं कि ए बी बराबर ए डी हो जाएगा। जब ये दोनों आपस में सर्वांगसम हो गए तो ये साइड इसके बराबर हो जाएगा। जब ये साइड इसके बराबर हो गया और तीसरा इक्वेशन मिल चुका है, अर्थात पहला इक्वेशन यहाँ था, ये पहला इक्वेशन था, ये दूसरा इक्वेशन था और ये हमारा तीसरा इक्वेशन हो गया। ठीक, जब ये तीनों इक्वेशन को आपस में मिला दोगे तो आपको पता चलेगा कि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, अर्थात चारों साइड आपस में बराबर हो चुकी हैं। जब चारों साइड आपस में बराबर हो जाती हैं तो हमारा ए बी सी डी एक क्या हो गया, आयत हो गया, जिसकी प्रत्येक भुजा बराबर हो, तो हम क्या कहेंगे, ए बी सी डी एक वर्ग है। ठीक, समझ में आ गया। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं दूसरा ओर, दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरे क्वेश्चन में क्या करना है, हमें बी और डी को जो बी डी लाइन है वो क्या कर रहा है, सम समद्विभाजित कर रहा है, अर्थात ये कोण इसके बराबर प्रूफ करना है और ये कोण इसके बराबर प्रूफ करना है। तो उसके लिए क्या करना होगा, हमें इन दोनों त्रिभुज को लेना पड़ेगा। इन दोनों त्रिभुज को हम सर्वांगसम प्रूफ कर देंगे तो ये कोण आपस में अपने आप बराबर हो जाएंगे। ठीक, तो हम लेंगे A B D, A B D और सी बी डी, सी बी डी, अर्थात ये त्रिभुज और ये त्रिभुज हमने ले लिया। उसमें अब देखिए जो ए बी है बी सी के बराबर होगा, जो ए बी है वो क्या होगा, बी सी के बराबर होगा। ठीक, ये, ये साइड इसके बराबर हो गया। और जो बी डी है वो बी डी जो है कॉमन है, जो बी डी लाइन है उसमें क्या है, कॉमन है, तो ये भी साइड, ये भी साइड। तीसरा क्या चाहिए हमें, एंगल। एंगल जो ए है वो एंगल सी के बराबर है। अभी आपको बताया कि प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है, क्योंकि ये आयत दिया हुआ है, भले ये आयत की तरह दिख नहीं रहा चित्र में, ठीक, इसलिए हमें ध्यान नहीं देना है। अब आयत तो ऐसे होना चाहिए, ठीक ना। तो ये हमारा 90 डिग्री होता है, ठीक। अब देखिए ये क्या हो गया, साइड एंगल साइड प्रॉपर्टी से सर्वांगसम प्रूफ हो चुका है। जब ये सर्वांगसम प्रूफ हो चुका है तो आप कह सकते हो कि angle A B D, angle A B D ये कोण इसके बराबर हो चुका है और दूसरा ये कोण इसके बराबर हो चुका है। किसमें, बाय सर्वांगसमता त्रिभुज से C P T, C P C T से। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा, ठीक। तो वीडियो को पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक। और कोई भी दिक्कत है, कोई भी परेशानी है, वीडियो कैसी लग रही है उसे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। पढ़ाई कैसी चल रही है, कोई दिक्कत है तो बताइए, ठीक। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 9 के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।